स्टुडेंट आजम आपकी हिस्ट्री का आभी का वीडियो इस्टार्ट करने जा रहे हैं आपको यहां सपढ़ाया था चेन ओफ इन्वेंशन फर्स्ट दे रिवलेशन इस्टार्ड इन्वेश का हिस्सा पहले कप्डाउद्यों की क्लांती से शुरू हुआ इंडिया इंपोर्टेट लार्ज क्वांटिटीज ओफ कोटन वारत में बड़ी मंत्रा में कपास का आयात किया द्धागे में कपड़ी का बाहर निकालने के लिए नई मशीनों की आउशक्ता थी इन अविशकारों में सबसे पेरले उडने वाला सचटल और स्वर्णिग जैनी था जिसने कपास को तेजी से स्विन करने में मदद की The water frame and the mule help the tear to make them finer and cheaper Water frame और खच्चन ने धागे को बारी और सस्ता बनाने में मदद की Ely Whitney invented the cotton gin then spreaded seeds from cotton 300 times faster than by hand Ely Whitney ने cotton gin का विश्कार किया जो हाथों से 300 गुना तेजी से कपास की बीच अलग करते थे He used first mass production method in the arm factory उन्होंने अपने हथियार कारगाने में पहले बड़े पैमाने पर उत्पादन के तरीके का इस्तिमाल किया The invention of steam engine by James Watt symbolized the revolutions James Watt द्वारे steam engine का अविश्कार क्रांती का प्रतिक था It could be used in any kind of machine इसे किसी भी तरह की machine में इस्तिमाल किया जा सकता था Later, Cartwright also made the power loom that could run to run on steam engine of James Watt Steam engines के बाल, Cartwright ने power loom भी बनाया जो James Watt की steam engine पर चल सकता था In 1814, George Seftson invented the first locomotive rocket by using the steam engines एक power loom machine 1814 में George Seftifations ने steam engine का उप्योग करके पहले locomotive rocket का अविश्कार किया The large scale constructions of rail Railroad improved and transport duration of people and materials Rail margo की बड़ी पैमानी पर निर्मान ने लोगों और सामागरी के परिवहन में सुधार किया Road and canal system made travel cheaper सडको और नहर प्रणाली ने यात्रा को सस्ता बना दिया In 19th century, telegraph and telephone improved the communications उनमीसी सतावदी में telegraph और telephone ने संचार में सुधार किया The blush furnace covered iron to steel which could in turn produce better machines Blush furnace ने लोही को इस्टेल में बदल दिया जो बदले में बैठर मशीनों का उत्पादन कर सकता था इतना revision कर देना है कि उसके आज आपको कड़ा रहे है लेको निवीश बदाए निवीश का इससा पहले कपड़ा उत्योग में करांती सुरूओ बारत ने बड़ी मांत्रा में कपड़ी कपास का आयात किया अब धागी में कपड़ी को बाहर निकालने के लिए नहीं मशीनों कि आशकता थी इन अविश्कारों में सबसे पहले उड़ने वाला शेटर इस्पैनिंग जानी था जिसने कपास को तेजी से स्पिन करने में मदद कि वाटर फ्रेम और खचर ने धागी को बारिक और सस्ता बनाने मदद की एली वेटनी ने कौटन जीन का अविश्कार किया जो हाथों से तीन सो गुना तेजी से कपास की बीच को अलग करते थे उन्होंने अपने हथियार का रखाने में पहले बड़े पैमाने के तरीके इ जेम्स वाट ने क्या बने इस्टीम इंजन्स का विश्कार किया जो क्रामती का प्रतीक था इसे किसी भी तरह की मशीन में इस्तिमाल किया जा सकता था इस्टीम इंजन्स के बाद और राइट ने पावर लूम भी बनाया जो जेम्स वाट की इस्टीम इंजन पर चल सकता थ एक पावर लूप मशीन 1814 में जोर्ज इस्टिफसंस ने इस्टीम इंजिन का उप्योप करके पहले लोकोमोटिक रॉकेट का इस्तिमाल किया रेल मार्गों की बड़ी पैमाने पर नेर्मार ने लोगों कोई सामगरी परिवाद में सुधार कर दिया सड्के और नहर की जो प्रणारिया ति है क्या है यात्रा यात्रा को क्या कर दिया मतलब और नाजिए जब 19th century में टेलीग्राफ और टेलीफोन ने संचार को सुधार किया मतलब टेलीग्राफ और टेलीफोन वन गया तो संचार से दा इंप्रोव हो गया ब्लाइश फ़र्नेंस ने लोहे को स्टील में बदल दिया और एग्रिशी मशीनरी के सासाथ क्रिशी में भी क्राथ और यह एंत्रिक कवाय दा रेलिंग जो करनेमाय बादि मतलब जो मशीन रिलिंग करती है यह बहुंआ गये आपने पहले ही नए समुद्री मार्गों की खोश का अधियन कर लिया है जिससे वैपार में जब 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 वृद्धी थी अपनी पड़ा था कि जब समुद्री रास्ते बने थे तो क्यों हुआ था बिजनस में बहुत तेजी से वृद्धी थी ट्रेक्टरेश बिग मशीन इस्टीम एंड एलेक्ट्रिक पावर और दमें सोर्स अफ़ देखो आगे है माल की उत्पादन के लिए कार खाने बड़ी मशीन भाब और बिजली को शक्ती मुख्य शोत्र थे बिजली की जो शक्ती थी वो क्या थे में शोत्र थे इन शोत्रों ने पुराने उद्ध्योग को बदल दिया जैसे पुराने कुटीर और ग्राम उद्ध्योग जैसे पुराने कुटीर और ग्राम उद्ध्योग हैंड वर्ग डन वाई क्राफ्ट में एंड लेवर वर्ड आलसो रिप्लेश न्यू टेक्निक उप मेकैनिकल प्रोडेक्शन एंड इस मैनिमेंट देखो जैसे कारीकर मजदूरों द्वारा किया गया हैंड वर्ग यांत्र इस जाने जाते हैं जैसे बताएं आपको जहां से बता रहे हैं जब बदला हुए तो प्रिशी के वी चेतर में बदला हुए इस टेल्स के हल बनने लगे और ड्रेलिंग के मशीन भी आ गई पर जैसा कि आप लोग पड़ चुके हो कि समूद्र के जो रास्ते थे वह बहुत तेजी से बिसनस में बृद्ध किये थे बिसनस में बहुत जब जब जाबचा रिद्धी वही थी माल कि उतपादन के लिए कार खाने बड़ी मशीन भाप और विजली की शक्ति जो है वो मुक्की शोतर बन जा थे पुराने जो उतपादन है वह भी बदलने लगे थे जैसे की पुराने कुटीर और ग्राम उद्धियों जैसे कारीगार और मज़ूर द्वारत किया गया हैंड वर्ग भी अप्चेंज होने लगा था उसे मशीन रे रूप दे दिया गया था और नय तक्नीक में उसे कंवर्ट कर दिया गया था यह सभी जो चेंजेस थे इंडर्शियल रेवलेशन द्योगी क्रांथी के नाम से जाना जाता है The rise of capitalism was one of the most important results of the industrial revolution और देव करांति के सबसे महत पुन पुन्जी वान का उदैर इस एन एकोनॉमिक शिस्ट्म इन विश्ट्रोडेक्शन डिस्टिबूशेन अंगोड की फॉरृड फढूर यह एक आठिक प्रणाली थी जिसमें माल का उत्रण्ड निजिपुझी पर निर्वद करता था, जिसमें माल का उत्रण्ड किसके होता था निजिपुझी पर डिप पुंजीवाद पुंजीपति कहा जाता था इस केप्टलिस में प्रॉफिट फॉर दैंसेल्फ यह जो पुंजीपति थे मुनाफि खुद के लिए रखते थे पुंजीवाद के बताया गया है कि जैसे बताया गया है कि जो आर्थिक प्रणाली है जिसमें माल का उत्पादा में वित्रा नीजी पुंजी पर डिपेंड करता था जिसे कुछ व्यक्तिव द्वारा इसे कप्रोल किया जाता था जिसे कहा जाता था यह पुंजी पति कि पास रखते थे यह प्रॉफिट को नहीं देते थे लिए भास पे एशिया एफ्रीका इस्या और अफ्रीका पर की विजय जो विविन इस्तितियां एशिया और अफ्रीका की विजय पर वो क्या क्या है इसके सिटी ओफ इंडिस्ट्रिल रेवुलिशन्स और द्योगी क्रांती का संकर्ट जो आर्थी इस एरिया वेरी वैगवर्ड एको नॉमली आर्थी संकर्ट से जो आर्थी पिछले एरिया थे वो इसमें आते थे इस देश फिलो जाते थे यह यहीं जैसे नए पावर नेप पावर फुल हथियार नहीं होते थे यह थायरों का सामना नहीं कर सकते थे अपसेंस ऑफ श्रॉंग नेशन इस्टेट इनके पास मजबूत राष्ट का यह अनुपस्तिती भी एक कारण थी इन अफ्रीका इस्ट्रॉंग नेशन इस्टेट वाज नॉन एक्सेंस मतलब एशिया और अफ्रीका में जो यह मजबूत राष्ट राजे थे यह क्या थे अस्तित्व हें थे यह अस्तित्व में नहीं थे mm अपसेंस ऑफ मेड़्य स्टव जो नहीं तोब दीन और देंसट्व हें उनके नहीं ब्सक्राण़ के बारे में और मोटिवेट भी करते थे वेकाग्र करते थे कि वह जो सामना है जो चैलेंजेज है चुनोतियां उनका सामना करें बट इन डिस कंट्री देर वास लेकिन इन देशों में तो मद्यवर्गी लोग बहुत कम मांत्रा में थे देखिया और अफ्रीका बिजय कि बताया है कि किनकिन परिश्थितियों में इस्थी और विजय होती है दो को पहले तो आगया और दीका संकर्ट दूसरा बताया गया अर तीसरा बताया गया है कि मजबूत राच्ट राच्ट की अनुपस्तिती और चौता बता है कि मद्यवर्गी क्लासेस की भी अनुपस्तिती यह चारो चीज़े आप लोग समझ दियो और आपको नेक्स पढ़ाएंगे तो कॉंपेस्ट आफ एशिया एशिया पर विज्ज है और आप लोग इस का यह लेशन रेट करने के बाद दिफकल वार्ड वगया तो दून लेना कि क्या है इसमें और तैयार करते रहो और नेक्स्ट आपको वेड़ेव डालेंगे अज के लिए इतना है